भारत में महलाओं की सुरक्षा को लेकर चाहे जो भी दावे किये जाए लेकिन इसे लेकर हुए एक सर्वेक्षन में भारत को दुनिया का सबसे खतरनाक देश बताया गया ही बहत दुर्भागे पून है इस मामले में भारत ने युद्ध ग्रस्त सीरिया और अफगानिस्थान तक को पीछे छोड़ दिया है सोमालिया और साउदी अरब में भी सुरक्षा के लिहास से महलाओं के लिए भारत से बहतर स्थती है महलाओं के सुरक्षा को लेकर ये वैश्विक सर्वेक्षन थॉम्सन राइटर्स फाउंडेशन ने किया है जिसने पांच महाद्वीपों में लेंगिक विशेशग्यों से बातचीत कर ये लिस्ट तयार की है महलाओं के सुरक्षा को लेकर कई तरह के सवाल अकादमिक पेशे से जुड़े लोगों स्वास्त के क्षेत्र में कारेरत लोगों नीती निर्माताओं और पत्तरकारों के साथ साथ अन्य लोगों से पूछे गए थे करीब 550 विशेशग्यों से पूछे गए सवालों के आधार पर ये सर्वेक्षन किया गया और भारत को महलाओं के लिए सबसे खतरनाक देश के तौर पर पहली रांक मिली है दूसरे स्थान पर अफगानिसान और तीसरे स्थान पर सीरिया को रखा गया है जबकि सोमालिया चौथे और साथी अरब पाचवे स्थान पर है सर्वेक्षन 26 मार्ट से 4 माई के बीच कराये गया जिसमें यॉरप, अफरिका, अमारिका, दक्षन पूर्वेशिया, दक्षन एशिया और प्रशान क्षेत्र को शामल किया गया है अमारिका इस लिस्ट में दस्वे स्थान पर है और शीष दस में नौदेश एशिया आई है